नमस्ते, आज हम शाला दर्पण पर कक्षा तीन, चार, पाँच के एक चौथे सब्जेक्ट जो कि आर के एस एम बी के में शामिल नहीं था, अर्थात तो पर्यावरण अध्ययन की बात कर रहे हैं, उसके प्राप्तांक हमें किस प्रकार से फीड करने हैं उसकी जानकारी हम प्राप्त करेंगे। गूगल पर सबसे पहले हमें अपने विद्यालय को लॉगिन कर लेना है। हमने विद्यालय लॉगिन कर रखा है। अब सबसे पहले हम यहाँ इन तीन बिंदुओं पर जाएंगे। तीन बिंदुओं पर गए तो आप यहाँ पर परिणाम का एक ऑप्शन देख पा रहे हैं। इस परिणाम पर क्लिक करेंगे। परिणाम पर क्लिक करने के पश्चात परीक्षा परिणाम प्रविष्टियाँ, इस पर क्लिक करते हैं तो क्या नीचे स्थितियाँ होती हैं, तो लास्ट ही लास्ट का ऑप्शन है सम्मेटिव असेसमेंट एस ए एंट्री, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में हमारे सामने कुछ ये जानकारियां हैं कि लॉक करने के बाद ऐसे कि SA-1 या टू की एंट्री करने के पश्चात सी बी ओ लॉगिन पर है। रिजल्ट घोषित करने के बाद में सिर्फ राज्य स्तर पर होगा और हिंदी अंग्रेजी व अंग्र-, हिंदी गणित व अंग्रेजी के प्रतिवेदन जारी करने के दिनांक के तीनों कॉलम लॉक करके प्रिंट देने पर ही दिखाई देंगे, ड्राफ्ट में दिखाई नहीं देंगे। तो ये करना ही हमें, ये प्रिंट लेते समय की सेटिंग है। कुछ इस प्रकार की ये एक जानकारी है जो कि माध्यमिक शिक्षा निदेशक के माध्यम के द्वारा एक आदेश जारी किया गया था, उसके, उसको आप यहाँ से अवलोकन कर सकते हैं। अब हम नीचे जाते हैं, सत्र दो हज़ार बाईस तेईस आ गया, कक्षा तीन ले लेते हैं और सेक्शन ले लेते हैं। और अब हम शो स्टूडेंट डिटेल्स पर लॉगिन करते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि कक्षा तीन के SA-1 और SA-2 की एंट्री नहीं हुई है। सभी बच्चों के नाम यहाँ पर आपके सामने शो हो रहे हैं। अब हमें क्या करना है, बच्चे का, अ, के नाम के सामने जो ये एंट्री आ रही है इस पर हमें क्लिक करना है और इस जीरो पर, इस क्रॉस के निशान पर क्लिक करेंगे तो देखिएगा क्या स्थिति ओपन होती है। स्थितियाँ ये हो गई, एस ए का चयन करना है, हमने SA-1 ले लिया। SA-1 लेने के बाद क्यों, चूँकि ये पर्यावरण अध्ययन का मामला है, ये सब्जेक्ट में सिर्फ एक ही ओपन होगा और उसके पश्चात हम गो के बटन पर क्लिक करेंगे। गो के बटन पर क्लिक करने के पश्चात हमारे सामने स्थितियां होंगी ये। सबसे पहले ये जो निर्देश हैं इनको ध्यान से देख लें कि निम्न प्रविष्टियों में कक्षा स्तर एक के लिए एक, दो के लिए दो और कक्षा स्तर तीन के लिए तीन का तीन एंटर करें और ग्रेड में हमें ए, बी अथवा सी देनी है। तो उस बच्चे के जो भी प्राप्तांक हैं उसके हिसाब से आप यहाँ पर ये जो ग्रेड का ऑप्शन है इस ऑप्शन में यहाँ पर ए, बी या सी कोई सा भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे हमने इसको बी कर दिया, सबमिट करेंगे, सबमिट हो जाएगा और इसको हम परिवर्तित भी कर सकते हैं सभी बच्चों के इंद्राज होने के पश्चात। यदि इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं, ये देखिएगा ये निशान जो है ये ब्लू टिक मार्क हो गया है। तो इस प्रकार से हमें सभी बच्चों के यहाँ पर, अ, जो प्राप्तांक है उनकी ग्रेडिंग यहाँ पर शो करनी है। इसके लिए यदि आप इस, अ, पाँचवें नंबर का बिंदु है इस पर भी क्लिक करके जान सकते हैं कि क्या निर्देश थे। तो क्या निर्देश थे वे इस प्रकार से डाउनलोड हो जाएंगे और इसका अध्ययन हमें कर सकते हैं। ये 24 अप्रैल 2019 को जारी किया गया आदेश है माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के द्वारा।
ठीक है, मुझे लगता है कि हम अच्छी तरह से जान गए कि हमें एंट्री कहाँ करनी है और किस प्रकार से करनी है। चलिए आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्ते, धन्यवाद।